हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रिक power. इलेक्ट्रिक power को P से रिप्रेजेंट किया जाता है और P is equal to होता है W upon T, work done upon time. यानी कि किसी डिवाइस में यदि हम करंट पास कर रहे हैं, करंट फ्लो कर रहे हैं, तो करंट फ्लो करते ही उस डिवाइस के अंदर वर्क शुरू हो जाता है। लेकिन वर्क की स्पीड क्या है, किस स्पीड से उस डिवाइस में काम हो रहा है, ये चीज़ हम इलेक्ट्रिक power के थ्रू पता करते हैं। यदि कम टाइम में ज़्यादा वर्क हो रहा है यानी कि इलेक्ट्रिक power ज़्यादा है। यदि जा, जा, कम काम हो रहा है और टाइम ज़्यादा लग रहा है यानी कि वहाँ पर इलेक्ट्रिक power क्या है, कम है। तो ये चीज़ अगर हमको पता करना है कि उस डिवाइस में करंट फ्लो करने पर वर्क कितना फास्ट हो रहा है, उसकी स्पीड क्या है, तो ये चीज़ हम पता करते हैं इलेक्ट्रिक power से। अब हम जानते हैं P is equal to हमको मिल गया W upon T. We know that W is equal to, W के बारे में ये जितने भी यहाँ पे फॉर्मूले लिखे हैं इसके बारे में हम पहले भी स्टडी कर चुके हैं। तो W is equal to क्या होता है, वी आई टी. अब अगर W के इस वैल्यू को हम इसमें रखते हैं तो P is equal to V I T upon T. अब इस टी से ये टी कैंसिल हो जाएगा तो P is equal to V I, यानी कि हमको इलेक्ट्रिक power का एक और रिलेशन मिलता है V से और I से। अब यदि हमने W की एक और दूसरी सेकेंड वैल्यू हमने ले ली तो W is equal to क्या होता है, आई स्क्वायर आर टी। अब W के इस वैल्यू को हमने इस फॉर्मूले में रखा तो P is equal to क्या हो जाएगा, W के जहां पे हमने रख दिया I square R T, T से T cancel हो गया तो P is equal to क्या हो गया, आई स्क्वायर आर. यानी कि हमको P, I और R में एक ये और रिलेशन मिलता है। W is equal to V square T, ये भी होता है। अब W की वैल्यू को हमने रख दिया यहाँ पर तो हमको क्या मिल रहा है यहाँ पर, P is equal to V square T, T से T ये कैंसिल हो गया, P is equal to V square. यानी कि हम, हम देख रहे हैं कि हमको यहाँ पर इलेक्ट्रिक power का रिलेशन हमको यहाँ पे ये थ्री फॉर्मूले मिलते हैं। इन फॉर्मूलों का हम इस्तेमाल कहाँ करेंगे, इनका इस्तेमाल न्यूमेरिकल्स में किया जाएगा। P is equal to W upon T is equal to joule upon second. W, W की यूनिट हो गई जूल और T time की यूनिट हो गई सेकेंड। जूल अपॉन सेकेंड को हम बोलते हैं वॉट. वॉट जो होता है ये स्मॉल यूनिट होता है, जैसे घर में आप देखते होंगे सौ वॉट का हमने बल्ब लिया, ठीक है, तो ये एक स्मॉल यूनिट होता है। अब अगर आपको यूनिट बढ़ाना है तो वन किलो वाट हम ले सकते हैं, मेगा वाट ले सकते हैं और हॉर्स power ले सकते हैं, ठीक है। तो ये वॉट की क्या हो गई, ये बड़ी यूनिट हो गई और वॉट जो होता है वो सबसे छोटी यूनिट होती है। अब electric energy is equal to electric power multiply by time, ये भी होता है फॉर्मूला। और इलेक्ट्रिक power जो होता है इसको हम मेजर करते हैं जूल से, ठीक है, और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है जे से।
नेक्स्ट है unit. One kilowatt hour is the amount of energy. One kilowatt ये जो है ऐसी इलेक्ट्रिकल एनर्जी का ये अमाउंट है जो कंज्यूम किया जाता है, यानी कि जिसका हम इस्तेमाल करते हैं, जिसको यूज करते हैं वन आवर में, ठीक है। किसी भी इलेक्ट्रिकल एप्लियंस के द्वारा एक घंटे में हमने जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज किया है, जो इलेक्ट्रिक एनर्जी कंज्यूम करते हैं, उसको हम बोलते हैं वन किलोवाट आवर, ठीक है। अब when its rate of consuming energy is 1000 joule in a second, अगर इसको हम सेकंड में देखते हैं, यहाँ पर आवर में है ये, यदि हम इसको सेकंड में देखते हैं तो ये होगा 1000 जूल। तो जो ये सेकंड में जब इसको हम मेजर करते हैं, इसको ही बोला जाता है यूनिट, ठीक है। जैसे घर में हमारे जब बिजली का बिल आता है तो वो यूनिट में आता है कि आपने इतना यूनिट इस्तेमाल किया है, तो इसको ही हम बोलते हैं यूनिट। और वन किलोवाट आवर की वैल्यू होती है 3.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन के power सिक्स जूल। अब सपोज करिए कि आपको पता करना है कि आपने घर में कितना, अ, बिजली यूज किया है, कितना इलेक्ट्रिकल एनर्जी इस्तेमाल किया है, ठीक है ना, कंज्यूम कितना किया है इलेक्ट्रिकल एनर्जी, यानी कि आपने बिजली कितनी खर्च की। तो हम इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके पता करते हैं, ठीक है। सपोज करिए कि आपके पास दो बल्ब है, आप घर में दो बल्ब इस्तेमाल कर रहे हैं और दोनों ही बल्ब जो है वो सौ सौ वाट के हैं। अब आपने कितना यूनिट इस्तेमाल किया, यदि आप एक दिन में आठ घंटे अगर आपका बल्ब जो है वो जलता है, ठीक है ना, ग्लो करता है, अगर ये बल्ब जो हम घर में इस्तेमाल कर रहे हैं ये ग्लो करता है एट आवर डेली, ठीक है ना, एवरी डे एट आवर, तो एक महीने में जो आपका बिजली का बिल आएगा वो उसमें कितना यूनिट का वो रहेगा, ठीक है। तो वन मंथ का अगर हमको यूनिट पता करना है तो इस फॉर्मूले के थ्रू हम पता करेंगे। अब कितना वाट का था, है ना, सबसे पहले power, ठीक है, हम कितना वाट का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हमने यहाँ पर कितने वाट का इस्तेमाल किया है, सौ वाट का ये इस्तेमाल किया है और सौ वाट का ये इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि दो सौ वाट का। तो सौ हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई टू, ठीक है ना, ये हम टू हंड्रेड वाट का बल्ब इस्तेमाल कर रहे हैं। और समय कितने देर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हमने थर्टी डेज इस्तेमाल किया, ठीक है, मल्टीप्लाई बाई एट, हर एक दिन में हम कितने घंटे इस्तेमाल कर रहे हैं, एट आवर, ठीक है। तो तीस दिन में हमने आठ घंटे इस्तेमाल किए। ये हमने ऊपर की वैल्यू पुट कर ली और नीचे हम इसको किस में निकाल रहे हैं, यूनिट में निकाल रहे हैं, यूनिट में निकाल रहे हैं तो हम यहाँ पे वैल्यू क्या रखेंगे, वन थाउजेंड, अपॉन हमने कर दिया वन थाउजेंड, और इसको जब हमने सॉल्व किया तो हमारे पास क्या आया, फोर्टी एट यूनिट।